कतर में पूर्व नौसेनिकों को मृत्युदन की सजा का मामला सुर्खियों में है भारत ने वहां कि अदालत के इस फैसले पर हिरानी जताते हुए इसे बेहत दुखत बताया है हाला कि एक मामला और है जिसमें आग्रा के रहने वाले पूर्व नेवी के कैप्टन को सजा हुई थी सजा पूरी होने पर सन्दी के तहट उन्हें इरान से भारत लाया गया आग्रा की केंद्रिय कारागार में 42 दिन बाद उन्हें सलाखों से आजाद कर दिया गया इससे परिवार की खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा मामला चार साल पुराना है आग्रा पुलिस के मताबिक अच्छनेरा के गाउं सूरोठी निवासी राजवीर मचेंट नेवी में कैप्टन थे वोर क्रूस पर तैनाग थे तब गैस फ्यूल इरान से पाकिस्तान जा रहा था इस फ्यूल की स्मगलिंग की गए थी मामला सामने आने के बाद इरान में ये पकड़े गए थे इनमें भारत के तीन नागरिक थे राजवीर को 14 जुलाई 2019 को गिरफतार किया गया था तीन महीने बाद उन्हें तीन साल की सजा हुई जुर्माना अधिक होने से सजा पूरी करने के बाद भी जेल में थे उन्हें तकरीबन 15 साल और जेल में गुजारने थे मगर भारत और इरान के बीच संही के तहत नागरिकों की जानकारी भारत भेजी गई इस पर 15 अगस्त को आगरा से एसीपी छत्ता आरके सिंड और एसीपी पिनाहत अमर्दी प्लाल इरान भीजे गए थे एक सब्ताह तक सभी कानूनी प्रक्रियाएं पूरी करने के बाद वह राजवीर को अपने साथ वतन ले आए एसीपी छत्ता आरके सिंड ने बता कि राजवीर को फ्यूस मगलिंग के आरोप में तीन साल की सजा हुई थी सजा पूरी करने के बाद उनकी आजादी पर फैसला नहीं हुआ था इसलिए उन्हें 23 अगस्त को आगरा की केंद्रिय कारागार में रखा गया 4 अक्तूबर को रहाय आदेश मिलने पर उन्हें जेल से रहा कर दिया गया सजा पूरी कर ली थी केंद्रिय कारागार के अधीक्षक ओपी कट्यार ने बताया कि इरान में राजवीर ने अपनी सजा पूरी कर ली थी उन्हें यहां लाकर केंद्रिय कारागार में रखा गया था ग्रह मंत्राले से आदेश मिलने के बाद उन्हें रिहा कर दिया गया पत्नी रेनु उनको लेने आई थी महराश्ट्रा और राजस्थान के भी थे दो नागरिक संधी के तहट एक दूसरे के बंदियों को उनके देश में सौपा जाना होता है भारत में बंदी के आने के बाद भारतिय कानून के मताबिक ही सजा पूरी करनी होती है मगर इरान के बंदियों के मामले में ऐसा नहीं था वो सजा पूरी कर चुके थे इसके बाद उन्हें यहां भेजा गया था आग्रा के साथ महाराश्ट्रा और राजस्थान के भी बंदी थे उनकी पूर्व में ही रहाई हो गई थी राजवीर की आजादी के लिए परिवार ने काफी मेहनत की भारत लाने पर भी पत्नी इधर उधर भटक रही थी उन्होंने आग्रा प्रशासन, मुख्य मंत्री और ग्रह मंत्राले में गुहार लगाए इसके बाद राजवीर की रहाई हो सकी